So guys finally Avenger Endgame release हो चुकी है और फिल्म ने बॉक्स ऑफिस पर कमाल की कमाई की और पहले दिन ही 53 करोड़ का नेट कलेक्शन किया और ग्रॉस कलेक्शन फिल्म का 60 करोड़ से भी ज़्यादा रहा। दोस्तों फिल्म इंडिया में हिंदी, तमिल और तेलुगु में रिलीज हुई और साथ ही साथ कुछ जगह इंग्लिश वर्जन में भी रिलीज हुई है। लेकिन दोस्तों सबसे ज़्यादा इस फिल्म को पसंद किया जा रहा है हिंदी वर्जन में। जी हाँ दोस्तों, इस फिल्म की जो डबिंग हुई है वो काफ़ी शानदार और कहीं ना कहीं देखे जाए तो जितने अच्छी इस फिल्म की डबिंग हुई है उसका पूरा क्रेडिट जाता है इस फिल्म के डबिंग आर्टिस्ट को। तो दोस्तों आज के इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं कि एवेंजर एंड गेम में किस कैरेक्टर के लिए किस आर्टिस्ट ने अपनी आवाज़ डब की है। तो दोस्तों आप इस वीडियो को शुरू से लगा के अंत तक जरूर देखिएगा और अगर चैनल पे पहली बार आए हैं और अभी तक आपने चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल सब्सक्राइब जरूर कर ले। तो चलिए दोस्तों इस वीडियो को शुरू करते हैं। तो दोस्तों सबसे पहले बात करते हैं the ancient one की। तो दोस्तों the ancient one को आवाज़ दी है श्रेनाज पटेल ने। वही बात करें अगर गूज़ बोन्स की तो दोस्तों गूज़ बोन को आवाज़ दी है साहिल चड्डा ने। वही बात करें अगर ओंग की तो दोस्तों ओंग को आवाज़ दी है राजा सेवक ने। वही विज़न को आवाज़ दी है अतुल कपूर ने। और बात करें वैकरी की तो वैकरी को आवाज़ दी है मलिस्का ने, जो कि एक रेडियो जॉकी है। वही दोस्तों बात करें अगर स्टार लॉर्ड की तो स्टार लॉर्ड को हिंदी में आवाज़ दी है नितिन कक्कर ने। वही दोस्तों बात करें स्टैनली के बारे में तो स्टैनली को आवाज़ दी है कुमार राम प्रवेश ने। वही दोस्तों सूरी को आवाज़ दी है प्रिया अडवेकर ने। और बात करें वांडा की तो दोस्तों वांडा को आवाज़ दी है पूजा पंजाबी ने। वही दोस्तों रॉकेट जो कि मेरा फेवरेट कैरेक्टर है एवेंजर में, उसे आवाज़ दी है निनाद कामत ने। और दोस्तों बात करें पोर्ट्स की तो पोर्ट्स को आवाज़ दी है अरण्या कौर ने। और दोस्तों सबसे favourite character Peggy Carter, Peggy Carter को आवाज़ दी है अंजुल जमवाल ने। वही दोस्तों मेंटिस को आवाज़ दी है मुस्कान जाफरी ने। और गमोरा को आवाज़ दी है मोना शेट्टी ने। ओके को आवाज़ दी है मीना नाहटा ने। और स्कॉट लैंग को यानी कि एंटमैन को आवाज़ दी है साहिल वेद ने। वही दोस्तों बात करें लोरा की तो लोरा को आवाज़ दी है बरखा स्वरूप सक्सेना ने। वही दोस्तों लोकी जो कि मेरा फेवरेट कैरेक्टर है थोर सीरीज में, तो दोस्तों लोकी को आवाज़ दी है सप्तऋषि घोष ने। वही बात करें जेनी फोस्टर की तो जेनी फोस्टर को आवाज़ दी है तोशी सिन्हा ने। वही जेम्स रोडेस को आवाज़ दी है राजेश जोली ने। बात करें स्पाइडरमैन की तो दोस्तों स्पाइडरमैन के पिछले वर्जन में टाइगर श्रॉफ ने इनकी डबिंग की थी, लेकिन इस बार एवेंजर एंड गेम में वैभव ठक्कर ने इनको आवाज़ दी है। वही दोस्तों the wasp को आवाज़ दी है मालविका शिवपुरी ने। और बात करें ड्रेक्स यानी कि हमारे बटिस्टा की तो बटिस्टा को हिंदी में आवाज़ दी है पवन कालरा ने। वही नेबुला की बात करें तो नेबुला को आवाज़ दी है टीना पारेख ने।
वही दोस्तों निक फ्यूरी को आवाज़ दी है शक्ति सिंह, जो कि साउथ फिल्मों में ज़्यादातर चिरंजीवी की आवाज़ डब करते हैं। वही दोस्तों बात करें डॉक्टर स्ट्रेंज की, तो डॉक्टर स्ट्रेंज को आवाज़ दी है मोहन कपूर सर ने, जो कि कई तरह के धारावाहिक में हमें नज़र आ चुके हैं और साथ ही साथ फिल्में भी करते रहते हैं। वही दोस्तों बात करें हॉकी की, तो हॉकी को आवाज़ दी है साउथ फिल्मों के सबसे बेस्ट डबिंग आर्टिस्ट। जी हाँ दोस्तों, हम बात कर रहे हैं संकेत म्हात्रे की, तो हॉकी को आवाज़ संकेत म्हात्रे सर ने दी है। वही बात करें एवेंजर एंड गेम के सबसे खतरनाक कैरेक्टर यानी कि थेनोस के बारे में, तो दोस्तों थेनोस को आवाज़ दी है नीनत कामत ने। वही बात करें अगर कार्नोल डैनवेस यानी कि कैप्टन मार्वल के बारे में, तो कैप्टन मार्वल को आवाज़ दी है पूजा कन्वल ने। वही दोस्तों बात करें हम विंटर सोल्जर की, तो विंटर सोल्जर को आवाज़ दी है मनीष वाधवा ने। वही दोस्तों बात करें हल्क यानी बैनर की, तो बैनर को आवाज़ दी है समय ठक्कर ने। वही बात करें ब्लैक विडो की, तो ब्लैक विडो को आवाज़ दी है नेस्मा चेंबूरकर ने। वही दोस्तों थोर यानी कि थोर सीरीज के मेन हीरो, तो दोस्तों थोर को आवाज़ दी है गौरव चोपड़ा ने, जो इससे पहले कई फिल्मों में और धारावाहिक में नज़र आ चुके हैं। वही दोस्तों बात करें स्टीव रोजर यानी कि कैप्टन अमेरिका की, तो कैप्टन अमेरिका को आवाज़ दी है जोय सेन गुप्ता ने। वही दोस्तों बात करें एवेंजर एंड गेम के खास हीरो यानी कि हमारे टोनी भैया, सख्त लोंडो के भी बाप, जी हाँ दोस्तों टोनी स्टार्क यानी आयरन मैन को आवाज़ दी है राजेश खट्टर सर ने। दोस्तों राजेश खट्टर सर शुरू से जब से आयरन मैन हिंदी में डब हुई है तब से हमेशा से ही आयरन मैन को राजेश खट्टर साहब ही आवाज़ देते हैं। तो दोस्तों ये थे एवेंजर एंड गेम के डबिंग आर्टिस्ट। उम्मीद करता हूँ आपको ये वीडियो पसंद आया होगा। अगर वीडियो पसंद आया तो इस वीडियो को लाइक जरूर करिएगा और साथ ही साथ कमेंट करके बताइएगा कि इन सभी सुपर हीरो में आपका फेवरेट कैरेक्टर कौन है। मैं मिलता हूँ आपसे अगले वीडियो में, जब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।